हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद कर रहे हैं कि आप लोग Chemical Kinetics को लगातार पढ़ रहे होंगे। अ, तो हम लोग लास्ट क्लास में फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन का बारे में पढ़े थे कि फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन क्या होती है और उनका डेरिवेशन भी देखे थे और उससे रिलेटेड NEET में जितने भी क्वेश्चन आए थे उसको हम लोग सॉल्व किए थे। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं factor affecting rate of reaction थी ना, तो उसमें जो पहला टर्म था वो था कंसंट्रेशन। कंसंट्रेशन को चेंज करने से रिएक्शन की रेट कैसे चेंज हो जाती है। अब हम लोग पढ़ने वाले हैं टेम्परेचर, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। Factor affecting rate of reaction में जो दूसरा फैक्टर होता है वो कौन सा फैक्टर होता है? टेम्परेचर। टेम्परेचर को बढ़ाने से रिएक्शन की रेट में क्या फ़र्क होता है, क्या टेम्परेचर बढ़ाने से रिएक्शन की रेट बढ़ती है, नहीं बढ़ती है, इसका बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट होता है। तो बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। Factor affecting rate of reaction में हमारा दूसरा पॉइंट था <clears throat> factor affecting rate of reaction. Factor affecting rate of reaction में जो दूसरा हम लोग का फैक्टर था वो फैक्टर था टेम्परेचर। हमारा जो दूसरा फैक्टर था वो क्या था? टेम्परेचर। टेम्परेचर बढ़ाने से क्या रिएक्शन की रेट बढ़ती है, घटती है, इसका बारे में बात करेंगे। तो देखिए, एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था अर्हेनियस। अर्हेनियस ने ये बोला कि टेम्परेचर बढ़ाने से रिएक्शन की रेट बढ़ जाती है। जब हमारे पास में मान लीजिए कोई भी रिएक्टेंट है और उसमें गैस के मॉलिक्यूल है और आप यहाँ में टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं, ठीक है, आप यहाँ में क्या कर रहे हैं, टेम्परेचर को बढ़ा रहे हैं। जैसे जैसे आप टेम्परेचर बढ़ाएँगे मॉलिक्यूल को एनर्जी मिलेगा, मॉलिक्यूल मोशन करने लगेगा, मॉलिक्यूल की वेलोसिटी बढ़ेगी, मॉलिक्यूल का आपस में कोलाइड करने की चांसेस बढ़ जाएगी, तो वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाएँगे और रिएक्शन की स्पीड फास्ट हो जाएगी। मतलब कि टेम्परेचर बढ़ाने से रिएक्टिंग मॉलिक्यूल की वेलोसिटी बढ़ जाती है और उनका बीच में कोलिजन होने लगता है और उनकी रेट भी क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। रेट बढ़ जाती है, इसका मतलब होता है कि उनकी स्पीड बढ़ जाती है। तो टेम्परेचर बढ़ाने से रिएक्शन की स्पीड बढ़ जाती है, मतलब रिएक्शन की रेट बढ़ती है, मतलब कि ये टेम्परेचर पे अफेक्ट होता है। तो टेम्परेचर को बढ़ाने से रिएक्शन कैसे अफेक्ट होता है, अर्हेनियस ने इसका बारे में पूरा स्टडी करके बताया कि एवरी 10 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर को बढ़ाने से रिएक्शन की रेट डबल या ट्रिपल हो जाती है। ये किसने बात बोला था? अर्हेनियस। और अर्हेनियस का एक मैथमेटिकल इक्वेशन है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए हम लोग प्रूव करते हैं। According to Arrhenius, according to Arrhenius, every 10 degree temperature, every 10 degree Celsius rise in temperature, rise in temperature, rate of reaction become डबल और ट्रिपल। ठीक है, हमारा रेट ऑफ रिएक्शन क्या होता है, डबल या ट्रिपल होता है। जनरली हम लोग डबल ही पढ़ेंगे। हमारी रेट ऑफ रिएक्शन क्या हो जाती है, डबल हो जाती है। अलग अलग बुकों में लिखा होगा ट्रिपल, तो आप उसको ट्रिपल भी मान लेंगे कि एवरी टेन डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर को बढ़ाने से हमारा रिएक्शन का रेट डबल हो जाता है। ये किसने बोला, ये अरहेनियस ने बोले, और ये काफ़ी फेमस भी है। उन्होंने बोले कि अगर हमारा, अ, अगर टेम्परेचर रेट कॉन्स, अगर टी टेम्परेचर में रिएक्शन की रेट कांस्टेंट के है, तो अगर आप टेन डिग्री टेम्परेचर राइज करेंगे तो टी प्लस टेन होगा, तो उसका फॉर्मूला क्या होगा, डेल्टा टी बाई टेन हो जाएगा। और यहाँ में म्यू जो होती है वो क्या होती है, टेम्परेचर कोफिशिएंट होती है, टेम्परेचर कोफिशिएंट होती है। और यहाँ से हमारा जो म्यू की वैल्यू होती है या तो वो टू हो सकती है या हमारी थ्री होती है, अगर क्वेश्चन में मेंशन किया होगा कि temperature every ten degree temperature बढ़ाने से रिएक्शन की रेट ट्रिपल हो जा रही है, तो हमारा टेम्परेचर कोफिशिएंट क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। अगर डबल हो जा रही है तो टेम्परेचर कोफिशिएंट कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। और डेल्टा टी का मतलब हो जाएगा चेंज इन टेम्परेचर। जैसे कि अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि अगर हमारा टेन डिग्री टेम्परेचर पे, थोड़ा सा यहाँ में ध्यान से देखिए, टेन डिग्री टेम्परेचर में रिएक्शन की रेट are है, तो फोर्टी डिग्री टेम्परेचर में रिएक्शन की रेट क्या होगी, रिएक्शन की रेट क्या होगी। अगर रिएक्शन की रेट अगर हम लोग के बोल दें तो फोर्टी डिग्री टेम्परेचर में रिएक्शन की रेट क्या होगी। तो आपको क्या करना है, देखिए टेन टेन डिग्री टेम्परेचर को राइज करिए, टेन डिग्री टेम्परेचर को आपको क्या करना है, राइज करना है। जैसे ट्वेंटी टेन डिग्री में के है तो टेन डिग्री टेम्परेचर को और राइज करिए तो ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस हो जाएगी। इस समय इसकी रिएक्ट, रिएक्शन की जो रेट हो जाती है डबल हो जाती है तो टू के हो जाएगा। फिर टेन डिग्री टेम्परेचर राइज करिए तो थर्टी डिग्री हो जाएगा, तो इस समय इसकी टू के का डबल रेट क्या हो जाएगा, फोर के हो जाएगा। फिर टेन डिग्री टेम्परेचर राइज करेंगे तो इसका रेट क्या हो जाएगा, एट के हो जाएगा। मतलब टेन डिग्री टेम्परेचर राइज करने से रिएक्शन की रेट हमारी डबल हो जाती है। या तो आप इस फॉर्मूला से यूज़ करना चाहेंगे तो यहाँ में क्या होगा, देखिए टेन डिग्री टेम्परेचर मैंने बोला कि डबल हो रही है, रेट क्या हो रही है, डबल हो रही है, तो आपको यहाँ में टेम्परेचर कोफिशिएंट क्या लेना है, टू लेना है। और कहाँ से कहाँ तक बोला है, टेन से फोर्टी, तो चेंज इन टेम्परेचर क्या हो जाएगा बताइए। डेल्टा टी का मतलब होता है change in temperature, forty minus ten, तो यहाँ में हो जाएगा थर्टी डिवाइडेड बाई टेन, तो टू की पावर क्या हो जाएगी, थ्री, तो two into two into two, two two जा फोर, टू जा एट, तो रिएक्शन की रेट क्या हो जाएगी, एट हो जाएगी, मतलब एट टाइम्स हो जाएगी। तो आप ऐसे ही इस फॉर्मूला को भी यूज करके डायरेक्ट आप निकाल सकते हैं। अगर क्वेश्चन में मेंशन किया होगा कि every ten degree temperature rise करने से रिएक्शन की रेट ट्रिपल हो रही है, तो आप यहाँ में म्यू का जगह में क्या लेना है, थ्री लेना है। अगर डबल हो रही है तो म्यू का जगह में क्या लेंगे, टू लेंगे। तो काफ़ी आसान है, तो कॉपी कर लिए होंगे। अच्छा, अगर, अगर आपसे ये पूछा जाए कि अगर हमारा 10 डिग्री टेम्परेचर 10 डिग्री सेल्सियस 10 degree temperature पे रिएक्शन की जो रेट है वो हमारी के है, तो 100 डिग्री टेम्परेचर पे 100 डिग्री टेम्परेचर पे रिएक्शन की रेट क्या होगी? ऑप्शन में ये होगा 256 टाइम्स, बी ऑप्शन में होगा 512 टाइम्स, सी ऑप्शन में होगा two fifty, one twenty six times और डी ऑप्शन में होगा 84 टाइम्स। ठीक है, तो अगर हमारा और रिएक्शन के 10 डिग्री टेम्परेचर राइज करने से रिएक्शन की रेट क्या हो रही है, यहाँ में रेट हमारी क्या हो रही है, डबल हो रही है। ठीक है ना, every 10 degree temperature rise in, every 10 degree Celsius rise in temperature rate of reaction become double, ऐसा क्वेश्चन है, डबल हो रही है तो 10 डिग्री सेल्सियस पे रेट कांस्टेंट, रेट का वैल्यू के है, तो 100 में क्या होगा? तो आप बोलेंगे अच्छा रेट अगर हमारा 10 डिग्री टेम्परेचर में 10 डिग्री टेम्परेचर राइज करने से रिएक्शन की रेट क्या हो रही है, डबल, तो 2 चेंज इन टेम्परेचर क्या होगा, 10 से 100 में जा रहे हैं तो चेंज इन टेम्परेचर हो गया 90 डिवाइडेड बाई 10, तो 2 की पावर 9 हो गई, तो 2 की पावर 9 का मतलब क्या हो जाएगा, 2 इंटू टू इंटू टू, ठीक है 9 हो जाएगा, टू टू जा फोर, टू जा एट, टू जा sixteen, thirty two, sixty four, sixty four into two क्या हो जाएगा, one twenty eight, one eighty, one twenty eight into two, two fifty six, और टू फिफ्टी सिक्स इंटू टू क्या हो जाएगा, 512। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बी पार्ट। तो ऐसे टाइप के आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। अच्छा, कौन अरहेनियस ने अपने एक मैथमेटिकल इक्वेशन लिखा और उससे प्रूव करके दिखाया कि 10 डिग्री टेम्परेचर राइज करने से रिएक्शन की रेट क्या हो जाती है, डबल हो जाती है। आप ये सब कॉपी कर लिए होंगे, ठीक है। तो आइए आगे बढ़ते हैं और आराम आराम से पढ़ाई करते हैं और कॉपी पेन आप लीजिए और पूरा नोट्स पढ़ाइए। अगर आप पहली बार वीडियो को देख रहे हैं तो आप Chemical Kinetics की पहली वीडियो देखिए, ऐसे कंटिन्यू पूरा वीडियो को फॉलो करते जाइए, आपको प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। तो आइए आगे हम लोग बढ़ते हैं। Arrhenius इक्वेशन क्या है? Arrhenius ने अपना मैथमेटिकल इक्वेशन दिया और Arrhenius का इक्वेशन क्या है, K is equal to A E की power minus E A by R T. ठीक है, Arrhenius का इक्वेशन क्या होता है, K equal to A E की power minus E A by R T. ठीक है, और यहाँ में हमारा K क्या होता है, थोड़ा आपको मालूम होना चाहिए ये टर्म। K हमारा होता है रेट कांस्टेंट, A क्या होता है हमारा pre exponential factor, pre exponential factor, या हम लोग इसको Arrhenius कांस्टेंट भी बोलते हैं। ये हमारा होता है एक्टिवेशन एनर्जी, एक्टिवेशन एनर्जी, और आर हमारा क्या होता है यहाँ में गैस कांस्टेंट, और यहाँ में आर की वैल्यू 8.314 जूल पर मोल केल्विन।
ठीक है, आर के वैल्यू को ये लेना है। और यहाँ में हमारा जो टी होगा वो क्या होगा, टेम्परेचर होगा। और टेम्परेचर को किसमें रखना है, केल्विन में रखना है। ठीक है, तो ये सारी बातें हैं। अच्छा, आप लोग सोच रहे होंगे कि एक्टिवेशन एनर्जी क्या है। अच्छा देखिए, एक्टिवेशन एनर्जी के बारे में हम लोग और डिस्कस करेंगे, लेकिन एक्टिवेशन एनर्जी क्या होती है, मिनिमम एनर्जी रिएक्टेंट मॉलिक्यूल को, रिएक्टेंट मॉलिक्यूल को मिनिमम कितना एनर्जी दिया जाए कि वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाए, तो उस मिनिमम एनर्जी को हम लोग क्या बोलते हैं, एक्टिवेशन एनर्जी। ठीक है, इसका बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, एक्टिवेशन एनर्जी क्या होती है। जैसे आप लोग देखिए, जैसे ये ग्राफ है, ठीक है, हमारा ये रिएक्टेंट मॉलिक्यूल है और ये प्रोडक्ट मॉलिक्यूल है, और यहाँ में हमारा क्या होता है, एनर्जी बैरियर होता है। ठीक है, तो देखिए यहाँ में जो हमारे रिएक्टेंट मॉलिक्यूल हैं तो उनका पास भी कुछ एनर्जी होता है, और ये हम इसको हम लोग बोलते हैं एनर्जी बैरियर। क्या बोलते हैं, एनर्जी बैरियर बोलते हैं। अच्छा बताइए, रिएक्टेंट मॉलिक्यूल, अच्छा रिएक्टेंट मॉलिक्यूल क्या करता है, जब एनर्जी बैरियर को क्रॉस करता है तो प्रोडक्ट का फॉर्मेशन कर लेता है। तो मान लीजिए रिएक्टेंट मॉलिक्यूल है, यहाँ में कन्वर्ट करने के लिए इसका पास मिनिमम एनर्जी 100 किलो जूल चाहिए। देखो वो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल प्रोडक्ट में कन्वर्ट होगा जिसका पास एनर्जी कितना हो, 100 किलो जूल। लेकिन इस समय हमारे रिएक्टेंट का पास में कितना एनर्जी है, मान लीजिए 40 किलो जूल। तो ये तो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल प्रोडक्ट में नहीं कन्वर्ट हो पाएगा, तो उसके लिए हमको एनर्जी देना पड़ेगा। तो बताइए इस रिएक्टेंट मॉलिक्यूल को मिनिमम कितना एनर्जी दिया जाए, इतना एनर्जी दे दिया जाए। रिएक्टेंट मॉलिक्यूल के पास में एनर्जी कितना था, 50 kilo joule, sorry 40 kilo joule. कितना एनर्जी और दे दिया जाए कि ये एनर्जी बैरियर तक पहुंच जाए, 60 किलो जूल। तो ये जो मिनिमम एनर्जी दे रहे हैं रिएक्टेंट मॉलिक्यूल को, जो एनर्जी बैरियर को क्रॉस कर जाए, तो यही 60 किलो जूल एनर्जी क्या कहलाता है, एक्टिवेशन एनर्जी कहलाता है। कि रिएक्टेंट मॉलिक्यूल को मिनिमम कितना एनर्जी दिया जाए कि वो एनर्जी बैरियर को क्रॉस कर जाए और प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाए, उस मिनिमम एनर्जी को हम लोग क्या बोलते हैं, एक्टिवेशन एनर्जी। ठीक है, इसका बारे में तो हम लोग और बात करेंगे। अच्छा, तो ये हमारी बात हो गई। देखिए अरेनियस का इसका एक्सपेंडेड फॉर्म क्या होता है, तो ये तो इसका क्या हो गया, इक्वेशन हो गया। तो मान लीजिए मैंने इसको इक्वेशन नंबर वन बोल दिया, ये अरेनियस का इक्वेशन है, और इसको सॉल्व करना है तो हम लोग लिखेंगे taking L N on both side. हम लोग दोनों साइड में क्या लेना है, एल एन लेना है। ठीक है, L N on both side. तो यहाँ में आपका क्या हो जाएगा, L N K is equal to L N A E की power minus E A by R T. ठीक है, हाँ, उम्मीद करते हैं कि आप इधर कॉपी कर लिए होंगे।
और आप लोग कॉपी करने में काफ़ी एक्सपर्ट होते हैं, इसमें नो डाउट। तो आप इधर देखिए, अगर हम लोग कुछ प्रॉपर्टी लिखाते हैं, देखिए L N A into B क्या होता है बताइए। अगर दो नंबर है, इसका आगे में एल एन है, तो एक प्रॉपर्टी होती है L N A plus L N B. अच्छा, और दूसरा अलग अगर हमारा ये प्रॉपर्टी होती है एल एन ए की पावर एम, तो ये क्या हो जाती है, M into L N A हो जाती है। जो भी पावर होती है वो आगे में क्या हो जाती है, मल्टीप्लाई हो जाती है। तो देखिए यहाँ में दो नंबर है, तो आप इसको कैसे लिखेंगे, L N K is equal to L N A plus L N E की power minus E A by R T, ठीक है। और यहाँ में ध्यान से देखिए, जो भी पावर होता है उस पावर को हम लोग बाहर कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा हमारा L N K is equal to L N A plus, जो भी पावर होती है वो बाहर आ जाती है, तो पावर क्या हो जाएगा, minus E A by R T into L N A. और तीसरी इंपॉर्टेंट पॉइंट होती है कि हमारा एल एन ई की वैल्यू क्या ही होती है, वन होती है। तो आप यहाँ में लिख सकेंगे, तो देखिए L N K is equal to L N A minus E A by R T plus into minus minus, और एल एन ई तो क्या ही हो जाता है, वन हो जाता है, ठीक है। आ, आप इस साइड में ये प्रॉपर्टी कॉपी कर लिए होंगे, ठीक है, आप कॉपी कर लीजिए वीडियो को पॉज करके और आप नोट अच्छा से बनाइए, ठीक है। अब यहाँ से मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, L N K is equal to minus E A by R T plus L N A, ठीक है। और इसी इक्वेशन को बोलते हैं, this equation is called, this equation is called expanded, expanded form of Arrhenius equation. Arrhenius equation का एक्सपेंडेड फॉर्म क्या होता है, L N K is equal to minus E A by R T plus L N A. फिर हम लोग देखेंगे कि इनकी ग्राफ को बना के देखेंगे कि L N K versus one by T की ग्राफ कैसी होती है। क्या इस ग्राफ से हम लोग एक्टिवेशन एनर्जी को कैलकुलेट कर पाते हैं कि नहीं कर पाते हैं। अगर कर पाते हैं तो ग्राफ किसका किसका बीच में होना चाहिए और साथ ही साथ में इनका स्लोप क्या होता है इसका बारे में देखना है। तो आप ये इक्वेशन को कॉपी कर लिए होंगे, आप इस साइड से कॉपी कर लीजिए, ठीक है। मैं आपको यहाँ में ही ग्राफ बना के दिखा, दिखा देता हूँ। देखिए अगर आपसे पूछा जाए ग्राफ, ठीक है, आप इधर कॉपी कर लिए होंगे, मैं इसको मिटा देता हूँ।
ठीक है, तो ये हमारी इक्वेशन हो गई। ठीक है, आप कॉपी कर लिए होंगे। इक्वेशन क्या है बताइए तो, L N K is equal to minus E A by R T plus L N A. इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, अरहेनियस का एक्सपेंडेड फॉर्म। अच्छा, अगर आप देखिए इसको आप लोग ऐसे लिख सकते हैं, अगर कंपेयर करा जाए y is equal to m x plus c से, तो देखिए y equal to m x plus c का ग्राफ हमेशा स्ट्रेट लाइन होता है, डिपेंड करता है कि इसका स्लोप कैसा है, स्लोप पॉजिटिव है या निगेटिव है। तो अगर आपसे यहाँ में पूछा जाए ग्राफ बनाइए, ग्राफ बनाना है, देखिए ग्राफ किसका किसका बीच में बनाना है, L N K versus one by T का बीच में। ठीक है, अगर L N K versus one by T का बीच में बनाएंगे तो देखिए आपका वाई एक्सिस में क्या है, एल एन के है, और एक्स एक्सिस में आप इसको वन बाई टी तो लिख सकते हैं, यहाँ में one by T, one by T, तो यहाँ में लिखना है वन बाई टी। तो वन बाई टी का पहले जो one by T x axis में है, एक्स का पहले जो होता है वो स्लोप होता है, तो वन बाई टी का पहले क्या हो जाएगा, स्लोप हो जाएगा, और स्लोप क्या ही है बताइए, निगेटिव। तो ग्राफ ऐसी होगी, ग्राफ ऐसी डिक्रीजिंग होगी, और इनकी जो स्लोप होगी वो क्या होगी बताइए, minus E A by R हो जाएगी। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए क्या हम लोग बताइए, एक्टिवेशन क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि एक्टिवेशन एनर्जी को कैलकुलेट करने के लिए ग्राफ किसका किसका बीच में होना चाहिए। तो देखिए एक्टिवेशन एनर्जी को कैलकुलेट करने के लिए graph L N K versus one by T का होना चाहिए। अगर L N K versus one by T का ग्राफ बनाएंगे तो इनका जो स्लोप आएगा उसमें एक्टिवेशन एनर्जी आएगा। अगर आपको स्लोप पता होगा तो आप एक्टिवेशन एनर्जी की वैल्यू को कैलकुलेट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ में जो आर होती है वो कांस्टेंट होती है और उसकी जो वैल्यू होती है, क्योंकि एक्टिवेशन एनर्जी एनर्जी हो रही है तो आर की जो वैल्यू होगी वो एनर्जी वाली होगी। तो एनर्जी में क्या होता है, 8.314 जूल पर मोल केल्विन। Are की वैल्यू तीन होती है, कैलोरी में भी होती है, लीटर एटीएम में भी होती है। ठीक है, तो आप ध्यान से देखेंगे और बताइए इनका ग्राफ ऐसा हो गया। अगर आपसे कोई पूछेगा कि बताइए इनका स्लोप, अच्छा देखिए स्लोप क्या हो गया, माइनस ए बाई are, तो मैं इसको यहाँ में वन लिख सकता हूँ। तो आप देखिए थोड़ा सा यहाँ में देखिए, मैं क्रॉस करके लिख दूँ तो minus activation energy equal to क्या हो जाएगा, इसको क्रॉस करेंगे तो आर इंटू स्लोप हो जाएगा। तो एक्टिवेशन एनर्जी इक्वल टू क्या हो जाएगी, माइनस are into slope, या आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं स्लोप इंटू are, जो भी आपको अच्छा लगे। ठीक है, तो माइनस स्लोप इंटू are. तो याद रखिएगा L N K versus one by T का ग्राफ ऐसा होता है जिनकी slope minus E A by R होती है और activation energy equal to minus slope into R होती है। कभी कभी क्वेश्चन में एल एन नहीं देता है, कभी कभी क्वेश्चन में लॉग देता है, बोलता है कि एक्टिवेशन एनर्जी को कैलकुलेट करना है लेकिन ग्राफ हमारा लॉग के वर्सेस वन बाई टी का होगा। तो अभी तक हम लोग जो कैलकुलेट कर रहे हैं उसमें एल एन है, अब आप एल एन को लॉग में फर्दर कन्वर्ट करना होगा, ठीक है। तो आइए कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। आप यहाँ तक कॉपी कर लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ग्राफ भी, ठीक है। तो आप कॉपी कर लिए होंगे, ठीक है। L N K versus one by T का ग्राफ ऐसी होती है जिनका स्लोप क्या होता है, minus E A by R होता है। अब थोड़ा सा ध्यान दीजिए, आपको बताया भी गया था कि अगर आपका पास एल एन एक्स है और इसको कन्वर्ट करना है लॉग एक्स में तो 2.303 लॉग ऑफ एक्स होती है। एल एन एक्स की वैल्यू 2.303 लॉग एक्स होती है। तो आप एल एन के को क्या लिख सकते हैं, 2.303 log of K is equal to minus E A by R T plus L N को कन्वर्ट करना है तो 2.303 लॉग ऑफ ए, ठीक है। और इस नंबर को आप इधर डिवाइड कर दीजिए तो log K is equal to minus E A divided by two point three zero three R T plus, और ये नंबर जब इससे डिवाइड होगा, मैं डिवाइड करके दिखा भी देता हूँ, divided by two point three zero three, तो इससे इससे कट जाएगा, ठीक है। तो आपका फाइनली फार्मूला हो गया log K is equal to minus E A divided by two point three zero three R T plus log A. यही ग्राफ है। और इसको अगर कंपेयर करा जाए y is equal to M X plus C से, तो वो भी क्या होगी, एक स्ट्रेट लाइन होगी, ठीक है। ग्राफ भी हमारी कैसी होगी, स्ट्रेट लाइन होगी। और इसका भी स्लोप देखिए, इसका भी स्लोप किस में बना रहे हैं आप लोग, log K versus one by T का, ठीक है। यहाँ में देखिए वन बाई टी का बीच में बना रहे हैं, ये आर है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, देखिए ग्राफ इनका, तो हम लोग ग्राफ बना रहे हैं, तो देखिए ग्राफ हमारा किसका किसका बीच में है, log K versus one by T, ठीक है। तो लॉग के वर्सेस, तो यहाँ में आपका वाई एक्सिस में लॉग के होगा और एक्स एक्सिस में वन बाई टी, तो इनका भी स्लोप देखिए कैसा आ रहा है, डिक्रीजिंग। और इनकी स्लोप क्या होगी बताइए, minus E A divided by two point three zero three R, ठीक है। तो बस यहाँ में एल एन में होता है तो यहाँ में ये नंबर नहीं होती है, 2.303 नहीं होती है। जब लॉग आ जाती है तो आर का आगे में 2.303 नंबर आ जाता है, ठीक है। तो इनकी ग्राफ ऐसी होगी। तो यहाँ से मान लीजिए 1 है, तो आप अगर आप एक्टिवेशन एनर्जी निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, 2.303 आर इंटू स्लोप, तो ये एक्टिवेशन एनर्जी को इधर में भेजेंगे तो क्या हो जाएगा, minus two point three zero three R into slope. तो ये फॉर्मूला हो गया। तो ये हमारा फॉर्मूला होता है log K equal to minus C A ये। तो आप इस फॉर्मूला को और इस ग्राफ को अच्छे से कॉपी कर लीजिए। तो अब देखिए एक हम लोग का फॉर्मूला होता है, ठीक है। अगर आपको डिफरेंट टेम्परेचर पे रेट कांस्टेंट गिवन है तो उसको आप कैसे निकाल सकते हैं, तो मैं डिराइव करके भी दिखा देता हूँ। देखिए अगर हमारा फॉर्मूला क्या होता है बताइए, लॉग के या एल एन के सेम बात होती है। अगर एल एन में बात करते हैं तो एल एन के इक्वल टू क्या होता है, minus E A by R T plus क्या था, एल एन ए। तो आप मान लीजिए अगर टू डिफरेंट टेम्परेचर दिए, टू डिफरेंट टेम्परेचर और यहाँ में डिफरेंट रेट कांस्टेंट, ठीक है, टू डिफरेंट टेम्परेचर में डिफरेंट रेट कांस्टेंट। अगर मान लो टी वन टेम्परेचर है तो रेट कांस्टेंट के वन है, और टी टू टेम्परेचर होगा तो रेट कांस्टेंट के टू है। तो इनसे रिलेशन करके एक फॉर्मूला बनती है, आपको वैसे आपको डायरेक्ट याद भी होना चाहिए। तो चलिए एक कंडीशन में लिखता हूँ। अगर हमारा रेट कांस्टेंट के वन है तो टेम्परेचर क्या है बोलिए, टी वन। तो आप लिख सकते हैं L N K one is equal to minus E A by R, temperature हो गया T one, plus L N A, equation number one, ठीक है। और टी टू टेम्परेचर पे रेट कांस्टेंट के टू है तो यहाँ में हो जाएगा L N K two is equal to minus E A by R. अगर रेट कांस्टेंट के टू है तो टेम्परेचर क्या होगा बताइए, टी टू होगा, plus L N A, equation number two. अब देखिए आपको फाइनली क्या होगा, ए और ए को हटाना है तो आप क्या करिए, इक्वेशन टू से इक्वेशन नंबर वन को माइनस कर दीजिए। तो आप लिखें, लिखेंगे equation, equation two minus equation number one, ठीक है। अब इक्वेशन नंबर वन है और ये इक्वेशन नंबर टू है, तो आपको क्या करना है, देखिए जब भी आ, मैं यहाँ में ये इक्वेशन नंबर वन हो गया और इक्वेशन टू, तो आपको क्या करना है, equation two minus equation one, ठीक है। तो जब भी इक्वेशन टू और इक्वेशन माइनस इक्वेशन टू और वन को माइनस करना है या equation one minus equation two, आपका मर्जी जो भी कर लीजिए, कोई भी एक इक्वेशन से कोई भी दूसरे इक्वेशन को क्या करना है, माइनस करना है, ठीक है। तो देखिए मैं यहाँ में लिख देता हूँ एल एन, एक बार लिख देता हूँ L N K two is equal to minus E A minus E A, ठीक है। आप ऐसे भी लिख सकते हैं, देखिए L N K two minus L N K one is equal to क्या हो जाएगा, minus E A by R T two plus L N A, फिर minus times minus E A by R T one plus L N A, ठीक है। इक्वेशन टू को आपने इक्वेशन वन से माइनस करा, ठीक है, यहाँ तक हो गए। और यहाँ में थोड़ा एक प्रॉपर्टी होती है, देखिए मैं आपको ये लिखाया भी था, L N A by B क्या होता है बताइए, L N A minus L N B, L N A minus L N B को हम लोग क्या लिखते हैं बताइए, L N A minus L N B को क्या लिखते हैं, L N A minus L N B equal to क्या होता है, एल एन ए बाई बी। तो यहाँ में देखो एल एन ए, तो आप इसको क्या लिख सकते हैं, L N A minus L N B को आप क्या लिखेंगे, L N K two by K one. यहाँ से ये माइनस को ओपन करेंगे तो क्या हो गया, minus E A by R T two plus L N A, minus और माइनस क्या हो जाएगा plus E A by R T one minus L N A. तो एल एन ए से एल एन ए कट जाएगा, तो आपका हो जाएगा L N K two by K one is equal to, आप इसको पहले लिख सकते हैं E A by R T one minus E A by R T two, ठीक है। तो यहाँ से हो गया L N K two by K one is equal to, यहाँ से ई ए बाई are को कॉमन कर लीजिए, E A by R common हो जाएगा one by T one minus one by T two, ये हमारी फॉर्मूला हो जाती है, ठीक है। देखिए अगर आपको टू डिफरेंट टेम्परेचर पे, अगर टू डिफरेंट टेम्परेचर दिया है, अगर डिफरेंट टेम्परेचर पे डिफरेंट रेट कांस्टेंट है, तो उस केस में आपको क्या करना है, ये फॉर्मूला को यूज़ करना है। आपका देखो याद कैसे कर सकते हैं, देखिए कभी एल एन में देता है कभी लॉग में देता है। अगर यहाँ में के वन है तो यहाँ में क्या होगा, T one minus T two, L N K two by K one, नीचे में के वन आता है तो यहाँ में क्या आएगा, one by T one minus one by T two, ठीक है। तो ये हमारी फॉर्मूला है, ठीक है। आप कॉपी, कॉपी कर लिए होंगे, मैं इस साइड से मिटा देता हूँ, ठीक है। आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, कॉपी कर लीजिए या वीडियो को पॉज करके आप पहले अच्छे से नोट कर लीजिए, ठीक है। तो ये हमारा एक फार्मूला भी डिराइव हो गया, और वैसे आपको डायरेक्ट याद होना चाहिए। फार्मूला क्या है देखिए मैं एक बार लिख देता हूँ, L N K two by K one is equal to E A by R one by T one minus one by T two, ठीक है। ये हो गया फार्मूला। और देखिए आप इसको ऐसा भी लिख सकते हैं, अगर आपको एल एन को लॉग में भी चेंज करना है तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, देखिए two point three zero three log K two by K one is equal to E A by R one by T one minus one by T two, और ये नंबर को आप इधर डिवाइड कर दीजिए तो log K two by K one is equal to E A divided by two point three zero three R one by T one minus one by T two. तो ये भी फॉर्मूला है। देखिए ये फॉर्मूला एल एन में है, ये फार्मूला एल एन में होगा और ये फार्मूला लॉग में है। तो लॉग में आने से बस यहाँ में आर का आगे में क्या आ जाएगा, 2.303 आ जाएगा। आप इस फार्मूला को कॉपी करिए, इससे रिलेटेड हम लोग अभी क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, कॉपी करिए।
तो ये क्वेश्चन देखिए NEET 2021 का है, लिखा है the slope of Arrhenius plot L N K versus one by T of first order reaction is इतना। तो देखिए हम लोग का स्लोप गिवन है, ये जो गिवन है वो क्या गिवन है, स्लोप। आपको क्या निकालना है, एक्टिवेशन एनर्जी, और आर की वैल्यू दिया है। और देखिए आपको एक्टिवेशन एनर्जी निकालनी है, और आपको पता भी था कि अगर हमारा slope L N K versus one by K का, L N K versus one by T है तो स्लोप क्या होती है, एक्टिवे स्लोप क्या होती है, minus activation energy by R. Slope given है, आर की वैल्यू मालूम है, एक्टिवेशन एनर्जी निकालना है। लेकिन हमारी जो आर की वैल्यू होती है वो किस में है, जूल में। लेकिन आपका सारा आंसर किस में दिखाई दे रही है, किलो जूल में। तो फर्दर आपको जूल को किसमें कन्वर्ट करना पड़ेगा, किलो जूल। तो बताइए जब हमारा ग्राफ, मैं आपको याद दिला रहा हूँ, जब हमारा graph L N K versus one by T का होता है तो क्या इनकी जो स्लोप होती है वो क्या होती है, minus activation energy by R. तो बताइए यहाँ से एक्टिवेशन एनर्जी क्या हो जाएगी, minus slope into R. Simple सी बात है, स्लोप क्या हो जाएगी, एक्टिवेशन एनर्जी क्या हो जाएगी, माइनस स्लोप इंटू आर। तो देखिए एक्टिवेशन एनर्जी इक्वल टू क्या हो जाएगी, माइनस स्लोप कितना है, देखिए स्लोप कितना है बोलिए, माइनस फाइव इंटू टेन की पावर थ्री, और आर की वैल्यू क्या ही लेना है बताइए, eight point three one four joule per mole kelvin, ठीक है ना। और स्लोप हमारा कितना था, इतना था केल्विन, ठीक है। तो देखिए केल्विन से केल्विन कट जाएगा, तो एक्टिवेशन एनर्जी क्या हो जाएगी, माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा, तो फाइव इंटू टेन की पावर थ्री और क्या हो जाएगा एट पॉइंट इंटू क्या हो जाएगा बोलिए, eight point three one four three one four joule per mole हो जाएगा। लेकिन आप देखिए सारे आंसर हमारे किस में हैं, किलो जूल में। तो आप जूल को किलो जूल बनाने के लिए आप क्या कर सकते हैं, देखिए eight point three one four divide by one thousand, तो जूल हो गया क्या, किलो जूल पर मोल, और टेन की पावर थ्री से ये कट जाएगा, तो आपका एक्टिवेशन एनर्जी क्या हो गया, five into eight point three one four kilo joule per mole. जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए एक्टिवेशन एनर्जी क्या हो जाएगा, फाइव फोर जा ट्वेंटी, रिमेनिंग में टू, फाइव वन जा फाइव और टू सेवन, ठीक है, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, एट फाइव जा forty one point four five seven, तो आप अप्रॉक्स वैल्यू क्या हो जाएगा, forty one point five kilo joule per mole, ठीक है, किलो जूल पर मोल। तो देखिए इसमें कौन से आंसर मैच कर रहे हैं, बी ऑप्शन मैच कर रहे हैं, आप इसको कॉपी कर लीजिए। तो ये देखिए 2015 का क्वेश्चन है, आ, बोला है कि activation energy of a reaction can be determined from the slope of which the following graph. देखिए मैं आपको बताया था कि एक्टिवेशन एनर्जी को डिटरमाइन करने के लिए ग्राफ किसका किसका बीच में होना चाहिए, L N K versus one by T. L N K versus one by T का ग्राफ बनाते हैं तो वहाँ से हम लोग क्या कैलकुलेट कर सकते हैं, एक्टिवेशन एनर्जी। तो कौन सा ऑप्शन सही है, ए ऑप्शन सही है। L N K versus one by T का ग्राफ होना चाहिए ठीक है, ग्राफ हमारा किसका किसका बीच में होना चाहिए, L N K versus one by T. ठीक है, ये और ये नेक्स्ट क्वेश्चन है। देखिए for a reaction activation energy आपको जीरो दिया है, rate constant at 200 kelvin is इतना। आपको देखिए रेट कांस्टेंट की वैल्यू दिया है 200 केल्विन टेम्परेचर में रिएक्शन की रेट कांस्टेंट इतनी है, तो 400 केल्विन टेम्परेचर पे रेट कांस्टेंट क्या होगा। ठीक है, तो देखिए और चार ऑप्शन यहाँ में दिया गया है। तो मान लीजिए हम लोग के वन का वैल्यू हमारा है 1.6 point six into ten की पावर सिक्स और टेम्परेचर टी वन कितना है 200 केल्विन, तो रेट कांस्टेंट के टू की वैल्यू क्या होगी जब हमारा टेम्परेचर 400 केल्विन होगा। तो हम लोग फॉर्मूला जानते हैं, देखिए फॉर्मूला क्या होगा हमारा, log K two by K one is equal to E A by R, E A by two point three zero three R one by T one minus one by T two. और देखिए आपको क्वेश्चन में क्या गिवन है, एक्टिवेशन एनर्जी जीरो है। ठीक है, तो यहाँ में एक्टिवेशन एनर्जी को क्या करना है, जीरो। देखो आप टी वन टी टू कुछ भी वैल्यू पुट करो, अगर एक्टिवेशन एनर्जी जीरो है तो ये सारे टर्म क्या हो जाएंगे, जीरो। तो आप यहाँ में लिखेंगे log K two divide by K one, K one का वैल्यू है one point six into ten की पावर सिक्स और activation energy zero, two point three zero three R और वन बाई टी वन का जगह में two hundred minus one by four hundred. ठीक है, यहाँ तक हो जाएगा। ठीक है, अब ध्यान से देखिए जीरो इंटू सारा नंबर जीरो हो जाएगा, तो आप ऐसा लिख सकते हैं कि log K two divided by one point six into ten की पावर सिक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, जीरो। और आपको मालूम होता है लॉग वन की वैल्यू जीरो होती है, आपको याद होना है लॉग वन की वैल्यू जीरो होती है। तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं log K two divided by one point six into ten की power six is equal to log one. क्यों लॉग वन लिखा गया है, देखिए लॉग वन की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है, तो जीरो को आप लोग क्या लिख सकते हैं, लॉग वन। तो यहाँ से लॉग से यहाँ से लॉग कट जाएगा, तो हम लोग क्या लिखेंगे K two divide by one point six into ten की power six is equal to one. तो के टू की वैल्यू क्या हो जाएगी, one point six into ten की पावर सिक्स। तो बताइए जब हमारा एक्टिवेशन एनर्जी जीरो है, अब जब हमारा एक्टिवेशन एनर्जी जीरो है तो टी वन टेम्परेचर पे जो रेट कांस्टेंट होगा और टी टू टेम्परेचर पे भी टी टू टेम्परेचर जितना मर्जी उतना आप इंक्रीज कर लीजिए, लेकिन रेट कांस्टेंट चेंज नहीं होगा। कब नहीं होगा, जब हमारा एक्टिवेशन एनर्जी जीरो हो। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, 1.6 point six into ten के पावर सिक्स। तो करेक्ट आंसर क्या है, बी पार्ट है। तो आज की क्लास हम लोग यही में ख़त्म करते हैं। नेक्स्ट टर्म में एक्टिवेशन एनर्जी से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन करेंगे, प्रीवियस ईयर की जितनी भी क्वेश्चन आई हैं और जितने भी competition JEE mains advance level का क्वेश्चन करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।